टॉपिक है velocity in a circle. Velocity in a circle find out करने के लिए हम एक सर्कल कंसीडर कर लेते हैं और जिसके सेंटर को हम सेंटर ऑफ फोर्स और पोल कंसीडर कर लेंगे। और यहाँ पे जो ये P है, ये किसी टाइम t पर पार्टिकल की पोजीशन है इस सर्कल के ऊपर, और F है वो सेंट्रल एक्सेलरेशन की वैल्यू है P point पर, जो इस पोल की तरफ डायरेक्टेड है, और OP है वो रेडियस वेक्टर है जिसकी वैल्यू है आर वेक्टर। और v assume कर लेते हैं इस पॉइंट P पर पार्टिकल की वेलोसिटी है, किसी टाइम t पर पार्टिकल की जो वेलोसिटी है P point पर वो हमने v ले ली। अब हमें पता है कि ये जो रेडियस वेक्टर OP है वो क्या होगा, इस सर्कल के P point पर परपेंडिकुलर होगा, मीन नॉर्मल होगा। तो हम कह सकते हैं कि इस OP vector के अलोंग जो ये सेंट्रल एक्सेलरेशन है वो इक्वल होगा इस नॉर्मल एक्सेलरेशन के, क्योंकि ये नॉर्मल भी का भी तो काम कर रहा है इस P point के ऊपर। तो हम कह सकते हैं कि सेंट्रल रेडियल एक्सेलरेशन है वो इक्वल होगा इनवर्ड नॉर्मल एक्सेलरेशन के। सेंट्रल एक्सेलरेशन रेडियस वेक्टर के अलोंग हमने एज्यूम किया है F, और जो इनवर्ड नॉर्मल एक्सेलरेशन है उसकी वैल्यू होती है we square upon में रो, रो जहाँ पे उस सर्कल की रेडियस है। ये फर्स्ट चैप्टर में किया होगा आपने, नॉर्मल एक्सेलरेशन की वैल्यू ये होती है। तो इस केस के अंदर हमने रेडियस are ली है, तो F यानी कि सेंट्रल रेडियल एक्सेलरेशन वो इक्वल हो जाएगा we square over are की। तो यहाँ से we square की वैल्यू आ जाएगी आर इंटू एफ, और आर हमने क्या डिस्टेंस ली थी, इस पार्टिकल P की सेंटर ऑफ फोर्स से डिस्टेंस। तो अगर कोई पार्टिकल सेंटर ऑफ फोर्स से आर डिस्टेंस पे मूव कर रहा है तो उसकी वेलोसिटी का जो स्क्वायर है वो इक्वल होता है उस डिस्टेंस आर इंटू में central acceleration at that point.